मनमोहन सिंग एक बेहत गरीब परिवार में जन्में लेकिन उन्होंने गरीबी को कभी पढ़ाई के आले नहीं आने दिया वो लैंप पोस्ट के नीचे बैठ कर पढ़ते रहे उन्होंने हार्ड वर्ग भी किया और हावर्ड द्वारा सम्मानित भी हुए वो बिना किसी राजनेतिक प्रष्ट भूमी के देश के वित्त मंतरी बने उन्होंने देश में बंद पड़े उधारी करण के दर्वाजे खोले उन्हीं की नीतियों के बदौलत देश सूचना क्रांती की ओर तेजी से बढ़ा और हर हाथ में मोबाइल फोन आ गया वो पहले गयर राजनेतिक व्यक्ति थे जो देश के प्रधान मंतरी बने पटरी से उतर चुकी अर्थविवस्था को उन्होंने दोडा दिया क्रूड ओयल 146 डॉलर प्रती बैरल होने के बावजूद उन्होंने पेट्रोल डीजल के दाम को काबू में रखा सादगी पसंद मनमोहन सिंग ने बिना ठाट बाट दिखाए विदेशों में भारत का मान बढ़ाया उनकी विद्वता के कारण दुनिया के तमाम नेता आज भी उनकी इज़त करते हैं वो दस साल देश के प्रधान मंत्री रहे मगर उनका परिवार देश के साधारन नागरिकों की तरह ही रहा प्रधान मंत्री रहने के दौरान उन पर भष्टा चार को बढ़ावा देने के आरोप लगे उन्हें कमजोर प्रधान मंतरी कहा गया और विपक्ष उन्हें मौन मोहन कहकर चड़ाने लगा लेकिन उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि मेरे बारे में फैसला इतिहास करेगा